नमस्कार दोस्तों, मैं वीके सर आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज बात करते हैं अपन बिहार सीएचओ की वैकेंसी की बात करते हैं। तो आ, सबसे पहले इन्होंने बैकग्राउंड दिया हुआ है कि वैकेंसी क्यों निकाली इन लोगों ने, कोर्स की आउटलाइन दे रखी है इनको क्या क्या जो है कोर्स जो है ऑफ़र कर रहे हैं या इसके दौरान क्या क्या जो है चीज़ें आप लोगों को करनी है। नेक्स्ट आए आ, काम की चीज़ एलिजिबिलिटी, तो कौन कौन लोग एलिजिबल है इसके लिए। तो सबसे पहले तो वो नर्सिंग कैंडिडेट्स जो रेगुलरली वर्किंग कर रहे हैं एज ए बीएससी और जीएनएम कैंडिडेट जो रेगुलरली बिहार के अंदर काम कर रहे हैं, तो वो लोग जो है एलिजिबल है जो रेगुलर कैंडिडेट्स हैं। साथ में वो कैंडिडेट्स जो कैसे हैं कॉन्ट्रेक्चुअल है, बिहार के अंदर कॉन्ट्रैक्ट पे काम कर रहे हैं अंडर द एनएचएम या गवर्नमेंट बिहार के अंडर, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट कौन अप्लाई कर सकते हैं, जो फ्रेशर बीएससी और जीएनएम वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो कैंडिडेट्स भी इसमें क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। फिर बात करें रजिस्ट्रेशन की, तो बिहार नर्सिंग रजिस्ट्रेशन चाहिए, अगर ये नहीं है तो इंडर इंडियन नर्सिंग काउंसिल का या किसी भी स्टेट काउंसिल का रजिस्ट्रेशन जो है इसके अंदर होना चाहिए। और एक बार जब आपका अगर सिलेक्शन हो जाता है तो उसके बाद आपको जो है बिहार में जो है क्या कराना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन जो है कराना पड़ेगा। फिर बात करें कौन सा मीडियम है, तो इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम है। कोर्स की ड्यूरेशन कितनी है, सिक्स मंथ जो है कोर्स है, और जो सेशन चलेगा वो जुलाई से दिसंबर के बीच में जो है सेशन चलेगा। फिर उन्होंने ऑब्जेक्टिव्स दे दिए, क्या क्या इनके ऑब्जेक्टिव्स है, ये सब आप लोग पढ़ लेना। आ, इसके बाद इवालुएशन ये क्या करना चाह रहे हैं। फिर बात करें इन्होंने क्राइटेरिया, पास होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए क्राइटेरिया पहले देख ले अपन कि एक एक जो है एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट क्राइटेरिया चाहिए। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद उस कोर्स को जो है आपको पास करने के लिए एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स चाहिए। इंटरनल इवालुएशन भी होगा और प्रैक्टिकल पेपर भी होगा, तो दोनों में फिफ्टी परसेंट चाहिए। इंटर्नशिप के लिए आपको ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, पीएचसी, सीएचसी के अंदर भेजेंगे, सब सेंटर के अंदर। आ, इसके बाद सर्टिफिकेशन दिया जाएगा और अल्टीमेटली आप लोगों को जो अपॉर्चुनिटी ऑफर की जाएगी कि आप लोग क्या कर बन पाएँ, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर बन जाएँ, और फिर उसके बाद आपको पोस्टिंग दी जाएगी। इसके बाद इन्होंने जॉब रेस्पॉन्सिबिलिटी दे दी। आ, बात करें अपन कितनी जो है वैकेंसी, तो टोटल एक हज़ार पचास वैकेंसी है और सारी कैटेगरीज के लिए उन्होंने मेंशन कर रखा है। जीएनएम है आप या बीएससी फ्रेशर है, अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में अपन बात कर चुके। फिर बात करें कि, कि कहाँ पे जो एक वेबसाइट है, तो वेबसाइट अपन इन्होंने दे रखी है W W dot state health society Bihar dot O R G पे आपको जो है जो फॉर्म मिल जाएगा इसका, तो ऑनलाइन आप जो है यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। और कब से पहले करना है, चौ चौदह जुलाई 2020 से पहले पहले और शाम को छः बजे से पहले पहले जो अप्लाई करना है। अगर आप बिहार के नहीं हैं तो आपकी फ़ीस कितनी लगेगी, पाँच सौ रुपये लगेगी। अगर बिहार का आपका डोमिसाइल है, S T S C candidate है, तो फिर आपकी फ़ीस कितनी लगेगी, टू फिफ्टी जो है फ़ीस लगेगी। इसके लिए आपको एक सीबीटी देना पड़ेगा और सीबीटी में एटलीस्ट थर्टी परसेंट लेके आने पड़ेंगे। फिफ्टी परसेंट थर्टी परसेंट का अलग अलग मामला है। इस एग्ज़ाम में ट्रेनिंग के लिए पास होने के लिए तो मिनिमम थर्टी परसेंट है, लेकिन एक बार आप ट्रेनिंग के लिए सेलेक्ट हो गए तो वहाँ पास होने के लिए कितनी आवश्यकता है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने की जो आवश्यकता है। और रिजर्वेशन ये दे रहे हैं जो गवर्नमेंट ऑफ बिहार है उसके अकॉर्डिंग जो है रिजर्वेशन है इनका। इसके बाद क्या क्या चाहिए, डेट ऑफ बर्थ का सर्टिफिकेट चाहिए, टेंथ का चल जाएगा। इसके बाद आप लोगों के जितने भी जो है बीएससी या जीएनएम के जो मार्कशीट्स हैं वो चाहिए, डोमिसिल सर्टिफिकेट चाहिए, नो क्रिमिनल चाहिए, रिजर्वेशन सर्टिफिकेट चाहिए, ये सारी चीज़ें इन्होंने मेंशन कर दी। कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, सीबीटी एग्ज़ाम होगा। नेक्स्ट बात करें अपन, आ, अगर आप लोग जो है का सिलेक्शन हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद और जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो एक बॉन्ड भराएंगे और बॉन्ड जो है जो तीन साल का जो है बॉन्ड होगा। फिर अगर आप बॉन्ड छोड़ देते हो तो आपको पेनल्टी जो है देनी होगी। और ट्रेनिंग के दौरान दस हज़ार रुपये स्टाइपेंड मिलेगा और एक बार सिलेक्शन होने के बाद आपको जो पेमेंट होगी वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तो पच्चीस हज़ार तो हर मंथली होगी, साथ में पंद्रह हज़ार का मैक्सिमम इंसेंटिव जो है आपको मिलेगा। तो टोटल सैलरी ऑलमोस्ट फोर्टी थाउजेंड के जो है नियर अबाउट जो है फोर्टी थाउजेंड हो जाएगी। आ, इस एक जो जुलाई दो हज़ार शेल भी कट ऑफ है जो है एज या रजिस्ट्रेशन जो एज ये मान रहे हैं वो किससे मान रहे हैं, एक जनवरी 2020 से ही कैलकुलेट करेंगे। आ, फिर इग्नू के इग्नू जो है एग्ज़ाम कराएगा इसमें। बात करें क्वेश्चन जो आएंगे इसके टी मल्टीपल चॉइस है, कोई टी ए डी ए जो है एप्लीकेबल नहीं है। एडमिट काउंट के बारे में दे रखा है। अगर अब आ गया कि अगर आप सीबीटी में तो पास हो जाते हैं लेकिन ट्रेनिंग में फ़ेल हो जाते हैं जिसमें फिफ्टी परसेंट जो है मार्क्स लाने, तो आप लोगों को जो है कितने पेमेंट देना पड़ेगा, एक लाख तीन तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार चार सौ रुपये वहाँ पे डिपॉजिट करने पड़ेंगे अगर आप जो है ट्रेनिंग में जो है फेल हो जाते हैं। और ये वेबसाइट है। ठीक है दोस्तों, अच्छी वैकेंसी है, फ्रेशर कैंडिडेट्स मेरे लिए मानना है कि आप लोग ज़रूर ज़रूर इसको जो है अप्लाई करें। ठीक है दोस्तों, thank you.